तो my dear student, ये है BA 1st year के 1st semester history का पूरा का पूरा मॉडल पेपर, क्वेश्चन पेपर। तो जिन जिन भी यूनिवर्सिटी में आने वाले दिनों में स्टूडेंट को हिस्ट्री यानी कि prachin etihas की परीक्षा देनी है, उनको इस वीडियो से ये हेल्प मिलेगी। सबसे पहले तो आपको पता चलेगा कि जो आपका हिस्ट्री यानी इतिहास का पेपर होने वाला, उसमें जो क्वेश्चन पेपर आएगा किस प्रकार का आएगा, उसमें क्वेश्चन कौन-कौन से हैं ऐसे हैं जो पूछे जाएंगे और कौन-कौन से ऐसे क्वेश्चन हैं जो बार-बार रिपीट हुए हैं पिछले वर्षों में लगातार, वो सब जानकारी मिलेंगी। तो कंप्लीट वीडियो देखेंगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। तो बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। चलिए देख लीजिए, ऐसा ही पेपर मिलेगा जब आप परीक्षा देने जाएंगे, पहला पेज ऐसा ही रहेगा, ठीक है। प्रूफ के तौर पर देख लीजिए, BA 1st semester लिखा है, सब्जेक्ट आपका है हिस्ट्री, ठीक है, यानी कि सब्जेक्ट है एंशिएंट इंडियन हिस्ट्री, ठीक है, आर्कियोलॉजिक एंड कल्चर। और प्रश्न पत्र यानी क्वेश्चन पेपर का नाम है early civilization of India and world, ठीक है। और तीन घंटे का समय मिलता है, कुछ यूनिवर्सिटी में दो ही घंटे का मिलता है, हालांकि अब दो ही घंटे का मिल रहा है, इस बात को ध्यान रखेंगे। पचहत्तर का पूर्णांक होता है। सबसे पहले अतिलघुत्तरीय क्वेश्चन आते हैं। अतिलघुत्तरीय प्रश्न का उत्तर देने से पहले यहाँ पर आपको कुछ दिशा निर्देश दी जाती हैं, इनको आपको ज़रूर पढ़ लेना है, फिर आपको क्वेश्चन की ओर बढ़ना है। यहाँ पर आपको ये जानकारी दी जाती है कि कौन सा क्वेश्चन, मतलब कि अतिलघुत्तरीय में कितने क्वेश्चन का उत्तर देना है, उसका उत्तर कितने शब्दों में लिखना है, उसके लिए कितने नंबर दिए जाएंगे, ये जानकारी पढ़ लेना है, फिर उत्तर देना है। क्योंकि जो स्मार्ट स्टूडेंट रहते हैं वो उसको पढ़ लेते हैं, फिर उत्तर देते हैं क्वेश्चन का, ठीक है। क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट गलती ये करते हैं कि जब पेपर मिलता है उनको तो पहला क्वेश्चन का जब उत्तर लिखते हैं तो सबसे ज़्यादा टाइम इसी पे लगा देते हैं, और पहले प्रश्न का जो उत्तर है कम से कम वो लिख देंगे डेढ़ से दो पेज में, ठीक है, और सबसे ज़्यादा समय लगाएंगे, इसी में उनको टाइम की शॉर्टेज हो जाती है और बहुत सारी समस्याएं आ जाती हैं, ठीक है। तो इसलिए मैं बोलता हूँ कि जितने शब्द में बोले उतने में लिखिए, पचास शब्द में बोला तो पचासी शब्द में लिखिए, मतलब कि आधे पेज में लिख दीजिए बस, ठीक है, उत्तर, ठीक है, और आगे बढ़ जाइए। तो पहला प्रश्न है वैदिक संहिता, जो कि एक पॉपुलर क्वेश्चन है, हमेशा पूछे जाने वाला क्वेश्चन है, तो नोट कर लीजिए, ठीक है। ये हमेशा आने वाला क्वेश्चन है, आपकी परीक्षा में भी आएगा, जो आपकी परीक्षा आने वाले दिनों में लगी है उसमें आएगा, नोट कर लीजिए। अगला क्वेश्चन है कि सरस्वती नदी, सरस्वती नदी से जुड़ा क्वेश्चन हमेशा तो नहीं पूछा जाता, लेकिन आपको इसके बारे में सिंपल परिचय, आपको जानकारी होनी चाहिए। वैसे भी आप सरस्वती नदी के बारे में तो जानते भी होंगे, थोड़ा बहुत नहीं जानते थोड़ा पढ़ लीजिएगा बस, ठीक है, आए या ना आए वैसे भी आपको जानना भी चाहिए, ओके, ठीक है। मैं आपको इस बेस पे क्वेश्चन सिलेक्ट करा रहा हूँ। इस वीडियो में आपको कौन से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वो बताऊंगा, प्लस कौन-कौन से बार-बार रिपीट हो रहे हैं उनको मैं सिलेक्ट करा दूंगा, ठीक है, ताकि उनको आप लोग तैयार कर सकें, ठीक है। अब बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला प्रश्न है कि रामायण, रामायण जो कि एक महाकाव्य है, तो सिंपल सी वही रामायण जो आप पढ़ते हैं, जो भगवान श्री रामचंद्र जी के जीवन पे आधारित है। और रामायण में किस चीज़ के बारे में बताया गया, रामायण की कुल मिला के परिभाषा लेना कि किसने लिखी है, कैसे क्या है, ये आपको लिखना, बस सिंपल सी परिभाषा पचास शब्दों में। महत्वपूर्ण प्रश्न है महाभारत, कालीबंगा तो बहुत कम उम्मीद आने की, लेकिन महाभारत रामायण ये दोनों महाकाव्य हैं, इनसे जुड़ा क्वेश्चन तो हमेशा आता है। हो सकता है दोनों प्रश्न फंस जाएं, जैसे इस मॉडल पेपर में आए, हो सकता है कि एक ही आए, लेकिन आएगा ये प्रश्न तय है। दोनों के बारे में पढ़ लीजिएगा। रामायण के बारे में और महाभारत के बारे में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मृत्यु टिक्का क्या है। ये क्वेश्चन भी बहुत कम आता तो आप इसे इग्नोर भी कर दीजिएगा, ठीक है। हमारा मकसद यही है कि हम आपको वही सारे क्वेश्चन बताएं जो परीक्षा में बार बार रिपीट हुए हैं और इस बार भी आने की संभावना है, ठीक है। जैसे ये प्रश्न है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और हमेशा पूछा जाता है। कौन सा क्वेश्चन है कि हम्मू राबी के बारे में। ये इतिहास का क्वेश्चन है, इतिहास के बहुत ही प्रमुख इतिहासकार हैं हम्मूराबी, ठीक है। और इनसे जुड़ा क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है, वो चाहे अति लघु उत्तर में पूछा जाए, चाहे लघु उत्तर में, चाहे दीर्घ उत्तर में, ठीक है, तो लेकिन आता जरूर है, तो नोट कर लीजिए, महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला क्वेश्चन जिगुरत है, ये भी क्वेश्चन हमेशा पूछे जाने वाला क्वेश्चन है। एक आध दो परीक्षा छोटी इसमें नहीं आया हो और लगभग लगभग सब में आया, कुल मिला के नब्बे प्रतिशत मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जिगुरत, नोट कर लीजिए। अगला क्वेश्चन है कि नील नदी, नील नदी भी बहुत पॉपुलर क्वेश्चन है, आपको अति लघु उत्तर में देखने को मिल सकता है, लघु उत्तर में, दीर्घ उत्तर में, दीर्घ उत्तर में, किसी ए, मतलब कि ए, आपको खंड में या फिर आपको किसी भी सेशन में देखने को मिल सकता है, लेकिन आएगा जरूर, ये पक्का है, ठीक है। नील नदी, नील नदी का वरदान, नील नदी, ये पक्का आता है। अगला है कि सांग राजवंश के बारे में बताइए, ये क्वेश्चन आता है लेकिन कभी कदार आता है, तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। तो इसी प्रकार के प्रश्न आपकी परीक्षा में अति लघु उत्तर में देखने को मिलेंगे, कुछ इसी प्रकार के क्वेश्चन भी होंगे। जो जो मैंने आपको बताया है इनको तो आपको जरूर तैयार कर लेना है, और इन सभी का उत्तर कहाँ पर मिलेगा, कैसे मिलेगा, इसकी भी जानकारी भी हम आपको दे देंगे, ठीक है। तो उत्तर भी आपको वहाँ से सर्च कर लीजिएगा, मिल जाएगा, ठीक है। सिंपल तरीका एकदम है। अब आ गए हम खंडबा की ओर। खंडबा में आपको लघु उत्तरीय क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। इसमें भी पूरी दिशा निर्देश दी गई है भैया कि कितने क्वेश्चन करना है, उसका उत्तर कितने शब्दों में लिखना है, ये जानकारी दी जाएगी, और कितने नंबर मिलेंगे एक प्रश्न का उत्तर देने पे, यहाँ पर पूरी जानकारी दी गई है, आपको पढ़ लेना है, फिर उसके बाद उत्तर देना है, ठीक है। तो दीर्घ लघु उत्तरीय का पहला प्रश्न है कि वेदांगों का सोदाहरण वर्णन कीजिए, यानी कि कितने वेद हैं उनके नाम लिखना है, प्लस उनका उदाहरण सहित, ठीक है, लिखना पड़ेगा आपको, ठीक है। और ये बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, हंड्रेड परसेंट फंसेगा, नोट कर लीजिए। अगला क्वेश्चन है कि सिंधु सरस्वती सभ्यता के निर्माता कौन है। तो सिंधु सरस्वती सभ्यता से जुड़ा क्वेश्चन कोई ना कोई एक फंसेगा, जरूरी नहीं कि यही फंसेगा, लेकिन सिंधु सरस्वती सभ्यता से जुड़ा क्वेश्चन आएगा पक्का है, नोट कर लीजिए। अगला कि वैदिक संस्कृत के सामाजिक जीवन का विश्लेषण कीजिए। वैदिक संस्कृत, वैदिक काल, ठीक है, इनसे सबसे जुड़ा क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है, तो इस बार भी उम्मीद है कि फंसेगा नब्बे प्रतिशत। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि महाकाव्य युग की संस्कृत के नैतिक आदर्शों का वर्णन कीजिए। महाकाव्य युग जो था उसमें जो सांस्कृतिक जो यानी कि हमारे जो कल्चर होता है, ठीक है, उसके जो नैतिक यानी कि जो एक परफेक्ट जिसको बोलते हैं, ठीक है, नैतिक आदर्श, एक इंसान जो होता है, मतलब कि एक तरीके बोलते हैं, दो तरीके के इंसान होते हैं, एक अच्छा एक बुरा। तो ये अच्छा वाला शब्द है, नैतिक आदर्श का वर्णन कीजिए। तो महाकाव्य युग की जो रीति रिवाज थी उसमें जो अच्छे से विचार लोगों के थे, नैतिक विचार थे, उन सभी के बारे में यहाँ पर आपको लिखना है, ठीक है। महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला प्रश्न है कि प्राचीन विश्व की सभ्यता के उदय में नदी घाटियों के योगदान का विश्लेषण कीजिए या फिर योगदान के बारे में बताइए। तो ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, हंड्रेड परसेंट उम्मीद है फंसेगा, ठीक है। प्राचीन विश्व की सभ्यताओं के उदय में नदी जो घाटियाँ रही उनका क्या योगदान रहा है, उनका किस प्रकार कंट्रीब्यूशन रहा है, ठीक है, उनकी उन्होंने किस प्रकार हेल्प की है, ये आपको लिखना है, महत्वपूर्ण है। अगला क्वेश्चन में प्रस्तुत है, ये हमेशा पूछा जाता है कि मिस्र नील नदी का वरदान है, वर्णन कीजिए। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल है, आप कहानी की तरह इसको तैयार कर लेंगे। अभी उत्तर आपको बता देंगे कहाँ पर मिलेगा। अगला क्वेश्चन है कि सांग युगीन चीन की धार्मिक मान्यताओं का विश्लेषण कीजिए। तो सांग युगीन से जुड़ा क्वेश्चन कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, लेकिन चीन यानी कि चाइना जो देश है इससे जुड़ा क्वेश्चन एक जरूर फंसता है परीक्षा में, ठीक है। ओके, आप पढ़ भी सकते हैं, इसको इग्नोर भी कर सकते हैं। अब हम आ जाएंगे हम खंडसा की ओर, जहाँ पर आपको दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, ठीक है। कौन से? दीर्घ उत्तरीय, जिनको आप लोग विस्तृत उत्तरीय भी बोलते हैं। तो सेम टू सेम इसमें भी पूरी दिशा निर्देश दी गई हैं कि कितने क्वेश्चन करना है, उसका उत्तर कितने शब्दों में लिखना है, ये पूरी जानकारी यहाँ पर दी गई है, आपको पढ़ लेना है, फिर उसके बाद उत्तर देना है प्रश्नों का। तो यहाँ पर ये भी लिखा है भैया कि प्रति प्रश्न का उत्तर 500 शब्दों में लिखना है और दो ही प्रश्न करना है। उसके लिए प्रति प्रश्न का उत्तर देने पे आपको 10 नंबर मिलेंगे। दो प्रश्नों का उत्तर दे दीजिए, आपको पूरे 20 नंबर मिल जाएंगे। तो पहला प्रश्न है दीर्घ उत्तरीय का कि प्रारंभिक भारतीय संस्कृतियों के अध्ययन के पुरातात्विक स्रोतों का वर्णन कीजिए। तो पुरातात्विक स्रोत से बड़ा क्वेश्चन आएगा। ये क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट गारंटी तो नहीं है, लेकिन अस्सी प्रतिशत उम्मीद है कि अति लघुत्तरीय, लघुत्तरीय, दीर्घोत्तरीय किसी ना किसी में फंसेगा, ठीक है। उसके बाद अगला प्रश्न है कि सिंधु सरस्वती सभ्यता के पतन के लिए उत्तरदायी कारणों की विवेचना कीजिए। तो सिंधु सरस्वती सभ्यता से जुड़े क्वेश्चन एक नहीं दो आएंगे। वो हो सकता है सिंधु सरस्वती सरस्वती सभ्यता के बारे में बताइए, सिंधु सरस्वती सभ्यता के पतन के कारण बताइए, सिंधु सरस्वती की विशेषताएं बताइए। ऐसे प्रश्न हो सकते हैं विभिन्न प्रकार के, जिनके बारे में आपको तैयार कर लेना, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला प्रश्न है कि मिस्रवासी विश्व की सर्वाधिक सर्वाधिक धार्मिक व्यक्ति थे, विवेचना कीजिए। तो मिस्रवासी विश्व के सर्वाधिक धार्मिक व्यक्ति थे, इस बात को आपको स्पष्ट करना है। तो हमेशा तो नहीं आता, लेकिन कभी कदार आता है। अगर आपकी इच्छा पड़े अदरवाइज इग्नोर भी कर सकते हैं। उसके बाद अगला प्रश्न प्रस्तुत है आप लोगों के समस्त की, प्राचीन चीन की आर्थिक दशा का वर्णन कीजिए। तो मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि चाइना यानी कि चीन देश का क्वेश्चन हमेशा एक ज़रूर पूछा जाता है। वो प्राचीन चाइना देश की आर्थिक स्थिति कैसी थी उसके बारे में हो सकता है, ठीक है, या फिर अन्य भी कोई क्वेश्चन हो सकता है, ठीक है। तो ये रहा पूरा का पूरा मॉडल पेपर यहाँ पर समाप्त होता है। बी ए फ़र्स्ट ईयर के फ़र्स्ट सेमेस्टर prachin etihas एंशिएंट history का पूरा का पूरा मॉडल पेपर। जब भी आप पेपर देने जाएंगे तो कुछ ही इसी प्रकार के आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे और जो जो मैंने क्वेश्चन बताए हैं इन पे आपको ज़रूर फोकस कर लेना, ठीक है। और ये अगर पीडीएफ चाहिए पूरी की पूरी तो आप हमारे Telegram व्हाट्सएप से ज्वाइन हो सकते हैं। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, तो वहाँ पर ये पीडीएफ आपको पूरी पूरी मॉडल पेपर की मिल जाएगी। और इन सभी का उत्तर कहाँ पर मिलेगा, कैसे मिलेगा, वो भी सुन लीजिए, ठीक है। अगर आपके पास क्वेश्चन बैंक है तो उसमें उसका उत्तर मिल जाएगा, फ्रीज है तो उसमें मिल जाएगा, बुक है तो उसमें मिल जाएगा। अगर कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं खरीदना है तो सिंपल सा आपको इंटरनेट पे जाना है, ठीक है, यानी कि गूगल बाबा, गूगल बाबा पे, और गूगल पे सर्च कर लेना है कि सांग युगीन, जैसे कोई भी क्वेश्चन का उत्तर आपको तैयार करना है तो अब जैसे क्वेश्चन है कि सांग युगीन चीन की धार्मिक मान्यताओं के बारे में लिखिए, जैसे इतना लिखेंगे आप लोग आपके समक्ष उत्तर आ जाएगा। पढ़ लीजिएगा, पढ़ने के बाद स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा ताकि आप उसको बाद में भी पढ़ सकें, ठीक है। तो इस प्रकार आप अपने एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं। बाकी अभी हम आपको मॉडल पेपर प्रस्तुत करें हैं, आने वाले दिनों में हम आप लोगों के समस्त क्लासेस भी लेकर आएंगे, उसमें क्वेश्चन भी होगा, उसका उत्तर भी होगा। फिर उसके बाद महासंग्राम वीडियो आएंगे जिसमें से पूरे पूरे सिलेबस से जितने भी क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं पिछले वर्षों में, जितने आ सकते हैं वो सब कवर कराएंगे। तो ये आपका अपना ही चैनल success2u है, सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि आपको समय रहते सभी प्रकार की वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। जय हिंद।